इस वीडियो में चैप्टर नंबर एट हॉकी को पढ़ा जाएगा। हॉकी एक किस्म का खेल है, जैसे कि यहाँ इस तस्वीर में आप देख सकते हैं, एक खिलाड़ी ने हाथ में हॉकी स्टिक थाम रखी है और इसकी मदद से गेंद जो है उसको धकेला जाता है और गोल बनाए जाते हैं अपनी टीम को जिताने के लिए। तो चलिए मिलकर पढ़ना शुरू करते हैं। Sport and physical education are fundamental to the early development of children and youth. यानी खेल और जिस्मानी वर्जिश से मुतल्लिक जो तालीम तरबियत होती है, ये बच्चों और नौजवानों की शुरू की जो नशोनुमा होती है उसकी बुनियाद का अहम हिस्सा है या जुज़्व है। The skills learned from sports contribute to the entire development of young people. खेलों के ज़रिए सीखी जाने वाली जो मुख्तलिफ़ महारतें होती हैं वो नौजवान लोगों की नशोनुमा में अहम किरदार अदा करती हैं। Through participation in sports, they learn about the importance of key values such as honesty, teamwork, fair play, respect for themselves and others, and adherence of rules. खेलों में हिस्सा लेकर वो अहम बुनियादी जो कदरें होती हैं उनकी अहमियत के मुतालिक जानते हैं, जैसे कि ऑनेस्टी यानी ईमानदारी, टीम वर्क मिलजुल कर खेलना, फेयर प्ले ईमानदारी से खेलना, respect for themselves and others अपना और दूसरों का एहतराम, एंड एडहेरेंस ऑफ रूल्स और कवानीन पर अमल पैरा होना या उन पर अमल करना। There are many sports played worldwide. यानी दुनिया भर में बहुत से खेल खेले जाते हैं। The top five sports are football, cricket, basketball, hockey and tennis. पांच सबसे अहम खेल जो हैं वो हैं फुटबॉल, क्रिकेट, बास्केटबॉल, हॉकी और tennis. Among all these, hockey is our national game. इन सब में से हॉकी जो है वो हमारा कौमी खेल है। It is played throughout the country. इसे मुल्क भर में खेला जाता है। Many countries of the world started playing hockey in the nineteenth century. दुनिया के बहुत से ममालिक जो हैं उन्होंने उन्नीसवीं सदी में हॉकी का जो खेल है इसे खेलना शुरू किया। It became very popular in Great Britain. बरतानिया में ये खासा मकबूल हुआ। British soldiers brought this game to the subcontinent when Great Britain occupied this part of the world in the 19th century. बरतानवी फ़ौजी इस खेल को बर्रे सग़ीर में लेकर आए थे जब उन्होंने 19वीं सदी में दुनिया के इस हिस्से पर कब्ज़ा किया था। So, in the history of Pakistan, hockey is as old as that of the country itself.
माफ़ कीजिएगा, इस जुमले को दुरुस्त कर दिया गया है। ये जुमला इस तरह से होना चाहिए था। So the history of Pakistan hockey is as old as the country itself. तो पाकिस्तान हॉकी की जो तारीख है वो उतनी ही पुरानी है जितनी, जितना कि ये मुल्क पुराना है। जैसे कि अंग्रेज़ों ने तकरीबन 200 साल इस ख़ित्ते पर हुकूमत की और फिर उनके जाते ही पाकिस्तान वजूद में आ गया। तो हॉकी जो है क्योंकि उतनी ही पुरानी है कि जितना कि ये मुल्क पाकिस्तान पुराना है, यानी शुरू से ही पाकिस्तान में हॉकी का जो खेल है वो खेला जा रहा है। Between 1956 and 1986, Pakistan recorded extraordinary conquests which are still unmatched. 1956 से 1986 के दरमियान ऐसे मुनफरिद और ज़बरदस्त मुकाबले रिकॉर्ड किए गए जिनका आज तक कोई मुकाबला नहीं है या वैसी मिसाल आज तक नहीं मिलती। Three times during this period, Pakistan won the Olympic and World Cup crowns. यानी इस दौरान तीन मरतबा पाकिस्तान ने ओलंपिक और वर्ल्ड कप जीता। The Asian Games title was won six times and the Champions Trophy in the first two years of its inauguration. छः मरतबा एशियन खेलों का टाइटल जीता और चैम्पियंस ट्रॉफी को उसके मुनक़िद होने के पहले ही दो सालों में जीता। इनॉग्रेशन कहते हैं किसी चीज़ का मुनक़िद होना, यानी उसका आगाज़ होना या उसे शुरू करना। Two times Pakistan held Asian, Olympic and World Cup crowns, three of the world's most prestigious titles. दो मरतबा पाकिस्तान ने एशियन, ओलंपिक और वर्ल्ड कप को जीता, जो कि दुनिया के तीन सबसे आला एजाज़ माने जाते हैं। No other hockey playing country has achieved this victory in the history of the game so far. यानी हॉकी के खेल की तारीख में हॉकी खेलने वाले किसी भी मुल्क ने इस तरह की कामयाबी हासिल नहीं की। Players undertake different positions in hockey. अब हॉकी के खेल के मुतालिक बताया जा रहा है, उसे किस तरह से खेला जाता है। मुख्तलिफ़ खिलाड़ी जो होते हैं वो मुख्तलिफ़ जगहों पर तैनात हो जाते हैं। They are attackers, midfielders, defenders and goalkeeper who remains in his team's shooting circle protecting the area.
तो इनमें से कुछ जो होते हैं वो अटैकर्स होते हैं जो आगे बढ़कर एक तरह से हमला करते हैं, यानी दूसरी टीम का मुकाबला करते हैं। मिडफील्डर्स होते हैं जो कि जो मैदान होता है हॉकी का उसके दरमियान में रहते हैं। फिर डिफेंडर्स होते हैं जो कि टीम का दिफा करते हैं और फिर गोलकीपर होता है जो कि उस जगह पर मौजूद रहता है जहाँ से गोल करना होता है ताकि वो उस एरिया को एक तरह से उसकी हिफाजत कर सके और गोल होने से उस रोक सके, यानी मुखालिफ टीम को गोल करने का मौका ना दे। Each team consists of 16 players, 11 on the field and 5 in the interchange area. Her team के 16 खिलाड़ी होते हैं, 11 जो है वो मैदान में होते हैं जबकि पाँच जो है वो इंटरचेंज एरिया दरअसल ग्राउंड के किनारे पर एक ख़ास जगह मुख्तस कर दी जाती है जहाँ पर के खिलाड़ी जो है वो बैठ कर इंतज़ार करते हैं अपनी बारी का और दूसरे खिलाड़ियों की जगह लेते हैं। तो पांच खिलाड़ी जो है वो इंटरचेंज एरिया में मौजूद रहते हैं। Players use their hockey stick to control, pass, push and hit the ball. तो खिलाड़ी जो है वो हॉकी स्टिक जो होती है उसकी मदद से गेंद को काबू में रखते हैं या आगे बढ़ाते हैं या उसको धकेलते हैं या उसको हिट लगाते हैं। The objective of the game is to get the ball into the opposing team's goal. तो इस खेल का मकसद क्या होता है कि गेंद जो है उसको दूसरी जो टीम होती है, उनकी जो मुतरादिफ टीम होती है, उसके गोल तक पहुंचाना होता है, यानी गोल के अंदर तक पहुंचाना होता है। The team that scores goals wins the match. माफ़ कीजिएगा, the team that scores more goals wins the match, यानी जो भी टीम ज़्यादा गोल करती है वो मैच जीत जाती है। The match consists of two periods of 35 minutes with a short half time break of about 5 to 10 minutes. तो जो मैच होता है उसमें दो दो दौरानिए होते हैं, यानी मैच को दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है। हर एक दौरानिया जो है वो 35 मिनट का होता है और फिर उसके दरमियान एक छोटी सी हाफ टाइम ब्रेक होती है जो कि पाँच से दस मिनट की होती है। If there is an even score or tie at the end of regulation time, two extra time periods of seven and half minutes can be given. अगर दोनों टीमों के जो गोल हैं वो आपस में बराबर हो जाएं, यानी उनके दरमियान एक टाई पड़ जाए, तो क्या होता है कि जो मुकर्ररा वक्त है उसके बाद वक्त के लिहाज से दो और मौके दिए जाते हैं, यानी बाकी के वक्त को दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है। इनमें से हर एक हिस्सा जो है वो साढ़े सात मिनट का होता है, यानी इस तरह से ये इजाफी वक्त जो है ये दिया जा सकता है उस टाई को तोड़ने के लिए। The first team to score a goal during this time is the winner and the game stops. तो इस वक्फे के दौरान, यानी ये जो इजाफी वक्त दिया जाता है और एक और चांस दिया जाता है टाई को तोड़ने के लिए, तो इसके दौरान जो टीम सबसे पहले गोल करती है वो जीत जाती है और खेल रुक जाता है। This is called the golden goal rule और इसे गोल करने का सुनहरा उसूल कहा जाता है। If there is still a tie at the end of extra time, penalty strokes will decide a winner. लेकिन इस इजाफी जो वक्त दिया जाता है उसके बाद भी अगर टाई जो है वो बरकरार रहे और यानी उनका स्कोर दोनों टीम, टीमों का बराबर रहे, तो फिर पेनल्टी स्ट्रोक का मौका दिया जाता है और उसकी बुनियाद पर फिर फैसला होता है कि कौन सी टीम जीतेगी। Women also actively take part in the game. ख़वातीन जो हैं वो भी भरपूर तरीके से इस खेल में, खेल का यानी हिस्सा बनती हैं या इसमें हिस्सा लेती हैं। An international women hockey tournament An international women hockey tournament was held in Lahore in 1996. माफ़ कीजिएगा, इस जुमले को एक मरतबा फिर पढ़ते हैं। An international women hockey tournament was held in Lahore in 1996. यानी उन्नीस सौ छियानवे में लाहौर में बैनुल अक़वामी सतह पर ख़वातीन का हॉकी का टूर्नामेंट हुआ। Pakistani women hockey team participated in it. Pakistan की ख़वातीन की जो हॉकी टीम थी उसने इसमें हिस्सा लिया। Pakistan women hockey is still thriving and making its way to the international level. Thriving से मुराद है पनपना, फ़रोग़ पाना, यानी आगे को बढ़ना या उसमें बेहतरी आना। तो इसके मुतालिक बताया जा रहा है कि पाकिस्तान की जो ख़वातीन की हॉकी की जो सलाहियत है वो आगे बढ़ रही है और अपने लिए बैनुल अक़वामी सतह तक जाने का रास्ता बना रही है। The following titles were won by Pakistan. Pakistan ने मंदरजा ज़ैल एज़ाज़ात को जीता। The first Asian Games hockey title was won by Pakistan 1958 Tokyo. Tokyo में उन्नीस सौ उनसठ में पाकिस्तान ने पहला एशियाई खेलों का एज़ाज़ जीता। The first World Cup was won by Pakistan 1971 Barcelona. उन्नीस सौ इकहत्तर में बार्सिलोना जो कि स्पेन में है, वहाँ पाकिस्तान ने पहला वर्ल्ड कप जीता। The first Junior World Cup was won by Pakistan 1978 Versailles, जो कि फ्रांस में मौजूद है। तो पहला जूनियर वर्ल्ड कप पाकिस्तान ने 1978 में वर्साई में जीता। The first champion trophy was won by Pakistan 1978 Lahore. और पहली चैम्पियन ट्रॉफी जो है वो पाकिस्तान ने 1978 में लाहौर में जीती। The first Asian Cup was won by Pakistan 1982 Karachi. पहला एशियाई कप पाकिस्तान ने उन्नीस सौ बयासी में कराची में जीता। तो अब ये लेसन यहाँ मुकम्मल हो गया है। इससे मुतालिक एक्टिविटीज़ को हम अगली वीडियो में मुकम्मल करेंगे। आप इस वीडियो को रिप्ले कीजिए और इसके साथ साथ पढ़ने और समझने की कोशिश जारी रखिए।